Hello guys, welcome to my channel. आज हम रजनी की मोम का सूट कट करेंगे और ये देखें, एक पल्ला मैंने अलग कर लिया है। ये सिलाई के साथ जुड़ा हुआ था बाकी कपड़े के साथ और नीचे की साइड पर लेस लगी थी वाइट कलर की और ये वाइट कलर की एम्ब्रॉयडरी है फ्रंट के पल्ले के ऊपर, बाकी सारा सूट प्रिंटेड है। और तीरा मैंने लिया है छः इंच, नीचे को सात इंच लेना है और ये ठीक ठीक साइज़ है, हैवी साइज़ ही है अपनी तरफ़ से। तो बस्ट है तरतालीस इंच, चौथा भाग सा पौने ग्यारह पर निशान लगाकर एक और दो इंच पर निशान लगाकर दो बार गुलाई डाल दी है। तीरा छः इंच लिया था, नीचे को सात इंच। लंबाई है चालीस इंच और एक इंच एक्स्ट्रा ली है मैंने, वैसे ही ले ली है, वैसे तो नीचे लेस लगेगी तो उसी के हिसाब से दो इंच कम ही लेनी है मैंने ना, उनतालीस इंच ली थी फिर। चालीस में से एक कम, थोड़ा सा सिलाइयों में जाएगा और बाकी दो इंच की लेस लग जाएगी, दो ढाई इंच लेस थी। तो बस्ट है अड़तालीस इंच, चौथा भाग हो गया बारह इंच, तेरह और चौदह इंच पर निशान लगाकर दो दो इंच एक्स्ट्रा लेकर हिप से सीधी सीधी मार्किंग कर दी है। प्लेट वाला सूट है, इसके ऊपर प्लेट की मार्किंग करेंगे और फिटिंग की बाद में होती है जब प्लेट डल जाती है। कमर इनकी चालीस इंच है, बस्ट है तरतालीस, कमर चालीस और हिप अड़तालीस इंच। और हिप से दो इंच एक्स्ट्रा लेकर मैंने चौथा भाग हिप का और उससे दो इंच एक्स्ट्रा लेकर सीधा सीधा कट कर दिया है। तो अब बैक साइड का पल्ला कट करना है। बैक साइड का पल्ला ना नीचे से मैंने बढ़ा कर रखा है क्योंकि नीचे हमने तरपाई के लिए फट्टा चाहिए हमको, तो वैसे तो लेस लगकर बराबर सा हो जाएगा, फिर भी मैंने बढ़ा कर रख दिया है। जैसे हमारा चालीस इंच रेडी है ना, तरतालीस इंच बैक साइड का पल्ला रख दिया था मैंने। तो अब इसको सेम वैसे ही कट कर देना है फ्रंट के पल्ले के अकॉर्डिंग। पहले सीधा सीधा कट कर लेती हूँ, बाद में मैं इसकी शेप की तरह कट कर लूँगी। ये देखिए, ये आर्म होल की शेप है और ये चौदह चौदह इंच का निशान लगाया था ना, वो वाली कटिंग है सीधी सीधी। इसके ऊपर प्लेट की मार्किंग करते हैं। अब हम दोनों पल्ले कट हो गए हैं। अब इसके ऊपर फ्रंट का हटा दिया है और बैक साइड के ऊपर प्लेट की मार्किंग और नेक कट करेंगे। ढाई इंच चौड़ा और बैक साइड का नेक है चार इंच, छोटा सा ही है। ढाई इंच चौड़ा चौड़ा और चार इंच लंबा बॉक्स बनाकर इसको कट कर दिया है। अब इसको उल्टी साइड पर ऐसे फोल्ड करके तो प्लेट की मार्किंग करेंगे। बस्ट है जैसे तरतालीस इंच, चालीस मान लेते हैं, ग्यारह चौथा भाग और एक इंच प्लस करके बारह इंच पर निशान लगाना है। अंदर से पौने चार इंच छोड़ा था तो ये सात इंच लंबा प्लेट का निशान लगा देना है एक एक दोनों साइड पर। ये बैक साइड का पल्ला है, इसके ऊपर दो ही प्लेट के निशान लगेंगे, फ्रंट के ऊपर छः प्लेट होते हैं। तो ये बैक साइड का पल्ला हमने कंप्लीट कर दिया है। इसको साइड पे करके अब हमने फ्रंट के ऊपर प्लेट की मार्किंग करनी है और नेक की भी साथ ही लाइन ड्रॉ कर लूँगी मैं। तो ऊपर से लेना है, बस्ट है जैसे चौतालीस इंच, चौथा भाग ग्यारह इंच हो गया ना, ये एक इंच वाली काट भी साथ ही कट कर लूँगी फ्रंट वाली।
तो ऊपर से बारह इंच लेना है और अंदर से पौने चार इंच का निशान लगाकर सीधा प्लेट का निशान सात इंच लंबा लगा देना है। पौने चार इंच चौड़ाई ली है अंदर से। तो ये प्लेट की मार्किंग हो गई और यहाँ से लेना है दो इंच और ऊपर से भी तिरछा दो इंच और ये आर्म होल के बिल्कुल सेंटर में एक प्लेट की मार्किंग हो गई और यहाँ से आठ इंच पर निशान लगाया है कमर का और उसको ये साइड वाले प्लेट के साथ मिला दिया है, ये कमर वाला प्लेट हो गया हमारा। तो ये तीनों प्लेट की मार्किंग करके इसको मैंने डार्क कर लिया है, अब दूसरी साइड पर भी थप थपा कर इसको ले लूँगी मैं। तो बहुत ही अच्छा कॉटन का कपड़ा है और एम्ब्रॉयडरी भी कॉटन की है, ऊपर कढ़ाई कॉटन की की हुई है, बिल्कुल भी नहीं चुभेगा, सॉफ्ट कपड़ा था। नीचे लेस भी बहुत अच्छी लगी हुई थी वाइट कलर की। तो ये हमारी प्लेट की मार्किंग हो गई। अब नेक की भी मार्किंग साथ में ही कर लेती हूँ। इसे अच्छे से फोल्ड करके यहाँ पर डॉट डॉट के निशान लगाकर सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है बिल्कुल सेंटर में। तो बस इसको कंप्लीट कर दिया है। ये देखें, ये बहुत ही सुंदर कलर था, ये फ्रोजी फ्रोजी और वाइट कलर का। गर्मियों में ऐसे लाइट से कलर बहुत अच्छे लगते हैं। तो अब हमने जो बाकी कपड़ा बचा है उसमें से पहले सलवार कट करनी है। पहले कपड़े को मैंने डबल फोल्ड करके तो पहुँचे के लिए मैंने यहाँ से फोर फोल्ड किया है, सात इंच कपड़ा, सात इंच इनका पहुँचा था, उतना ही मैंने फोल्ड फोल्ड कर लिया है। सलवार है इनकी छत्तीस इंच, तीन इंच बढ़ाकर हो गए उनतालीस में से आठ कम किए तो इकतीस इंच का निशान लगा दिया है, दो इंच आगे को बढ़ा दिया है। दूसरी साइड से आसन लेनी है, आसन मैंने ली है साढ़े दस इंच और दो इंच का निशान लगा दिया है और इनको तिरछा मिला देना है। ये semi patiyala salwar की कटिंग हो जाएगी ये। तो ये तिरछा निशान लगाकर इसको हमने कट कर देना है। तो ये हमारी semi patiyala salwar की कटिंग हो जाएगी। अगर कपड़ा हो ना तो फिर मैं यही सलवार कट करती हूँ, अगर कम हो कपड़ा फिर सिंपल सलवार कट हो जाती है। तो कस्टमर के सूट हैं ये, मेरा कोई भी नहीं होता। मैंने ना ऑनलाइन मीशो पे से रेडीमेड मंगवाया है, वो मैं फिटिंग करूँगी फिर मैं आपको बताऊँगी। साइज नहीं मिलते, अगर मिल भी जाए परफेक्ट तो फिर थोड़ा बहुत तो खुद ही करना पड़ता है फिटिंग, बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग नहीं होती उनकी। तो ये कुंदे के ऊपर कुंदे रख दिए हैं और पल्ले बाहर को निकाल दिए हैं। अब हमने चार कुंदे हो जाएंगे ये, तो पल्ले जो बाहर को हैं वो दो पल्ले हो जाएंगे सांझे, और ये सलवार की कटिंग हो जाएगी। अब बेल्ट कट करेंगे इसके बाद में। तो बहुत ज़्यादा घेर बन जाता है, ऐसे समय semi patiyala बोलते हैं इसको, काफ़ी घेर बन जाता है इस सलवार का भी। आसन की तरफ से मैंने आधा इंच गुलाई डाल दी थी। और ये बैक साइड से जो कपड़ा बचा है ये वो वाला, पहले मैंने इसको डबल फोल्ड किया है, फोर फोल्ड कर लिया है बाजू के अकॉर्डिंग। बाजू की लेंथ है इनकी पंद्रह इंच और सतारह इंच लेना है इसको। तो अब इसको हमने कट करके तो आगे की तरफ म्यानी डालनी है क्योंकि कपड़े की चौड़ाई कम है।
ये फ्रंट से कपड़ा बचा था, इसको भी मैंने फोर फोल्ड करके आगे की तरफ़ लगा दिया है। अब इसको कट कर देना है सतारह इंच के हिसाब से। तो नीचे हमने लेना है साढ़े तीन इंच का और ये गुलाई डाल दी है और इसके ऊपर मैंने म्यानी डाली थी चार कपड़ों की। मतलब चार चार तय आगे करके रखा है मैंने कपड़ा, क्योंकि अगर दो तय रखते ना बहुत ज़्यादा ऊपर जोड़ आ जाता है तो ये बिल्कुल नीचे की साइड पर जोड़ आएगा बाजू के आर्म होल के पास तो फिर ना इतना दिखाई नहीं देता। तो ये देखें बाजू की कटिंग भी कंप्लीट हो गई, अब बेल्ट रह गई है, बेल्ट कट करूँगी इस कपड़े में से। तो इसकी लंबाई तो ठीक है, चौड़ाई कम थी, कपड़ा बहुत ही मुश्किल से पूरा होता है हैवी साइज़ का, और ये होता भी ना साढ़े चार मीटर है, पाँच मीटर पूरा नहीं था। इसको डबल फोल्ड किया है और ऊपर की साइड पर जोड़ रखकर फिर मैं इसको स्टिच करूँगी। इनकी हिप थी अड़तालीस इंच, दूसरा भाग हो गया चौबीस इंच, चौबीस में से चार निका, चार प्लस करने हैं, अट्ठाईस इंच की बेल्ट चाहिए मुझे, आठ इंच चौड़ी और अट्ठाईस इंच लंबी बेल्ट चाहिए थी। तो ये ऊपर मैं ना पट्टी लगा दूँगी तो इससे हमारी जो है बेल्ट वो चौड़ाई में पूरी हो जाएगी। एक एक इंच ही कम था दोनों साइड से, तो ये ना तीन इंच कपड़ा है, आधा आधा इंच सिलाइयों में आ जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। Thanks for watching.